नमस्कार विद्यार्थियों, मैं उम्मीद करती हूँ आप बहुत अच्छे होंगे और अच्छे से पढ़ाई कर रहे होंगे। और आज मैं एक बहुत ही रोचक वीडियो लेकर प्रस्तुत हुई हूँ जो कि कक्षा ग्यारह की आरोह की पाठ्यपुस्तक में रजनी नाम से संकलित है। रजनी पिछली सदी के नवे दशक का एक बहुचर्चित टीवी धारावाहिक रहा है। यह वह समय था जब हम लोग और बुनियाद जैसे सोप ओपेरा दूरदर्शन का भविष्य गढ़ रहे थे। इस धारावाहिक में एक स्त्री पात्र है जिसका नाम रजनी है, जो कि इस सीरियल की मुख्य नायिका है। रजनी जुझारू और इंसाफ पसंद स्त्री पात्र किसी न किसी सामाजिक राजनीतिक समस्या से जूझती नजर आती है। धारावाहिक की इस कड़ी में आप देखेंगे कि किस प्रकार से वो ट्यूशन रैकेट का भंडाफोड़ करती है। तो लीजिए, प्रस्तुत है पटकथा रजनी। मध्यवर्गीय परिवार के फ्लैट का एक कमरा, एक महिला रसोई में व्यस्त है। घंटी बजती है, बाई दरवाज़ा खोलती है, रजनी का प्रवेश। लीला बहन कहाँ हो? बाजार नहीं चलना क्या? चलना तो था, पर इस समय तो अमित आ रहा होगा अपना रिजल्ट लेकर। आज उसका रिजल्ट निकल रहा है ना। अरे वाह, तब तो मैं मिठाई खाकर ही जाऊंगी। अमित तो पढ़ने में इतना अच्छा है कि फर्स्ट आएगा, और नहीं तो सेकंड तो कहीं गया नहीं। तुमको मिठाई भी बढ़िया खिलानी पड़ेगी, सूजी के हलवे से काम नहीं चलने वाला, मैं अभी से बता देती हूँ। नहीं नहीं, मैं तुम्हें अच्छी मिठाई ही खिलाऊंगी। मैंने पहले से ही मंगवा कर रखी है केसरिया रसमलाई, अमित को बहुत पसंद है ना। देखा, मुझे अपने घर में ही केसर की सुगंध आ गई थी। बाजार का तो मैं बहाना करके चली आई, वरना तुम तो मुझे काट ही देती। कैसी बात करती हो, मैं एक बार काट भी दूं, लेकिन अमित अपने मुंह में डालने से पहले रसमलाई लेकर तुम्हारे फ्लैट में दौड़ता है। मैं कोई भी चीज़ घर में बनाऊं या बाहर से लाऊं, अमित जब तक तुम्हारे भोग नहीं लगा लेता हम लोग खा थोड़े ही सकते हैं। रजनी आंटी तो हीरो है उसकी। <laughs> बहुत मेधावी बच्चा है अमित, तुम देखना तो आगे जाकर क्या बनता है। बस सब तुम्हारा ही आशीर्वाद है। फिर घंटी बजती है। लीला एक तरह से दौड़ते हुए दरवाज़ा खोलती है। अमित का प्रवेश। रोज की तरह भारी बस्ते की जगह एक हल्का सा थैला है। कॉन्ग्रेचुलेशंस अमित, बधाई देने के लिए रजनी आंटी पहले से मौजूद है। अमित का चेहरा उतरा हुआ है, पर दोनों में से अभी तक उस पर किसी का ध्यान नहीं गया। अमित आंसू भरी आंखों से थैले में से रिपोर्ट कार्ड निकालकर मां की ओर फेंकते हुए,
लो लो देखो क्या हुआ है मेरे रिजल्ट का। मैंने कितना कहा था कि मैथ्स का भी ट्यूशन लगवा दीजिए, वरना मेरा रिजल्ट बिगड़ जाएगा। बस वही हुआ, मैथ्स में ही तो मेरे पूरे नंबर आ सकते हैं, रिजल्ट बन बिगड़ सकता है।
रिपोर्ट रजनी देखने लगती है।
पर तू तो सारे सवाल ठीक करके आया था। यहाँ आकर पापा के सामने तूने फिर से किया था अपना सारा पेपर। सब तो ठीक था। तेरे पापा ने नहीं कहा था कि चार पाँच नंबर भले ही काट लें सफ़ाई वफाई के, पर नाइन्टी फाइव तो तेरे पक्के हैं। पर मिले तो बेहतर ही हैं। फिर दूसरे विषयों के नंबर भी पढ़ने लगती है। इंग्लिश में 86, हिस्ट्री 80, सिविक्स 88, hindi 82, ड्राइंग 90, सबसे कम मैथ्स में ही।
कम तो होंगे ही, ट्यूशन नहीं लेने से मिलते हैं कहीं अच्छे नंबर। सर तो बार बार ही कह रहे थे कि ट्यूशन कर लो, ट्यूशन कर लो, वरना फिर बाद में मत रोना।
तुझे अंग्रेजी को लेकर थोड़ी परेशानी थी, सो अंग्रेजी में करवा दी थी ट्यूशन। अब दो दो विषयों की ट्यूशन, फिर लंबी चौड़ी फीस, बेटे। पर यह तो अंधेर ही हुआ कि सारा पेपर ठीक हो, फिर भी नंबर काट लो। रजनी की भौहों में एकाएक बल पड़ जाते हैं। वह रोते हुए अमित को खींचकर अपने पास सटा लेती है। रो मत, अमित रोएगा नहीं, समझे? मैं जो पूछती हूँ उसका जवाब देना बस। तुझे अच्छी तरह याद है कि तूने पूरा पेपर ठीक किया था? पापा के पास दोबारा पेपर करने से पहले दोस्तों से या किताबों से उन सवालों के जवाब तो नहीं देख लिए थे?
नहीं, ज्यों के त्यों आकर कर दिए थे। हमको आते थे वो सारे सवाल।
मैथ्स के सर कौन हैं?
मिस्टर पाठक।
कितने लड़के ट्यूशन लेते हैं उनसे?
बाईस। साल के शुरू में तो आठ लेते थे, फिर पहले टर्मिनल के बाद से पंद्रह हो गए थे। हाफ ईयरली के बाद सात लड़कों ने और लेना शुरू कर दिया। मुझसे भी तभी से कह रहे थे।
हाफ ईयरली में तो इसके 96 नंबर आए थे। इसी ने बताया था क्लास में सबसे ज़्यादा हैं। उसके बाद भी कहते थे कि ट्यूशन लो।
हाँ, कॉपी लौटाते हुए कहा था कि तुमने किया तो अच्छा है, पर यह तो हाफ ईयरली है, बहुत आसान पेपर होता है इसका तो। अब अगर ईयरली में भी पूरे नंबर लेने हैं तो तुरंत ट्यूशन लेना शुरू कर दो, वरना रह जाओगे। सात लड़कों ने तो शुरू भी कर दिया था, पर मैंने जब मम्मी पापा से कहा, हमेशा बस एक ही जवाब, मैथ्स में तो तू वैसे ही बहुत अच्छा है, क्या करेगा ट्यूशन लेकर। देख लिया अब सिक्स्थ पोजीशन आई है मेरी, जो आज तक कभी नहीं आई थी।
फिर आँसू? जानता नहीं रोने वाले बच्चे रजनी आंटी को बिल्कुल पसंद नहीं। मम्मी ने बिल्कुल ठीक ही कहा है और ठीक ही किया है। जिस विषय में तुम वैसे ही बहुत अच्छे हो उसमें क्यों लोगे ट्यूशन? ट्यूशन तो कमज़ोर बच्चे लेते हैं।
आप जानती नहीं आंटी, अच्छे बुरे की बात नहीं होती। अगर सर कहें और बार बार कहें तो लेनी ही होती है, वरना तो नंबर कम हो ही जाते हैं।
पेपर अच्छा करो तब भी नंबर कम हो जाते हैं।
हाँ, कितना ही अच्छा करो फिर भी कम हो जाते हैं, जैसे मेरे हो गए।
यानी कि अच्छा पेपर करने पर भी कम आते हैं, सिर्फ इसलिए कि ट्यूशन नहीं ली थी। तो यह तो सर की गलती नहीं, बदमाशी है। और तू मम्मी से लड़ रहा है, सर से जाकर लड़। अमित इस भाव से सिर हिलाता है मानो कितनी बेकार की बात कर रही है रजनी आंटी। लीला ग्लासों में शिकंजी बनाकर लाती है। अमित लेने के लिए हाथ नहीं बढ़ाता तो रजनी घुड़कती है। चलो पियो शिकंजी, देखते नहीं चेहरा कैसे पसीना पसीना हो रहा है। कल आप नौ बजे तैयार रहिए अमित साहब, आपके स्कूल चलना है।
कल से तो छुट्टी है, पर आप अगर स्कूल जाकर कहेंगी तो सर मुझसे बहुत गुस्सा हो जाएँगे। वहाँ मत जाइए, प्लीज़, वहाँ बिल्कुल मत जाइए।
हाँ रजनी, तुम कुछ करोगी कहोगी तो अगले साल कहीं और ज़्यादा परेशान ना करें इसे। जब रहना इसी स्कूल में है तो इन लोगों से झगड़ा, यानी कि वे लोग जो भी जुल्म ज्यादती करें हम लोग चुपचाप बर्दाश्त करते जाएं। सही बात कहने में डर लग रहा है तुझे और तेरी माँ को। अरे जब बच्चे ने सारा पेपर ठीक किया है तो हम कॉपी देखने की मांग तो कर ही सकते हैं, पता तो लगे कि आखिर किस बात के नंबर काटे हैं।
बता तो दिया आंटी, आप।
ठीक है, तो अब बैठकर रो तुम माँ बेटे दोनों। अब ये रजनी कोई और मुसीबत ना खड़ी कर दे। स्कूल के हेडमास्टर का कमरा, बड़ी सी टेबल, दीवार के सहारे रखी कांच की अलमारी में बच्चों द्वारा जीते हुए कप और शील्ड्स रखे हुए हैं। दीवार पर कुछ नेताओं की तस्वीरें, एक बड़ा सा मैप लटका है। हेडमास्टर काम में व्यस्त है। चपरासी बड़े अदब से एक चिट लाकर रखता है। हेडमास्टर कुछ क्षण उसे देखता रहता है।
बुलाओ।
रजनी का प्रवेश, नमस्कार करती है।
बैठिए, कहिए मैं आपके लिए क्या कर सकता हूँ?
मैं सेवेंथ क्लास के अमित सक्सेना की मैथ्स की कॉपी देखना चाहती हूँ। हेडमास्टर के चेहरे पर ऐसा भाव जैसे वे कुछ समझा ही ना हो। ईयरली एग्जाम्स की, कल ही जिसका रिजल्ट निकला है।
सॉरी मैडम, ईयरली एग्ज़ाम की कॉपियाँ तो हम लोग नहीं दिखाते हैं।
जानती हूँ मैं, लेकिन बात यह है कि अमित ने मैथ्स का पूरा पेपर ठीक किया था, लेकिन उसे कुल बहत्तर नंबर ही मिले हैं। कॉपी देखकर सिर्फ यह जानना चाहती हूँ कि अमित को अपने बारे में कुछ गलतफहमी हो गई थी या गलती एग्जामिनर की है।
आप भी कमाल करती हैं, बच्चे ने कहा और आपने मान लिया। अरे हर बच्चा घर जाकर यही कहता है कि उसने पेपर बहुत अच्छा किया है और उसे बहुत अच्छे नंबर मिलेंगे। अगर हम इसी तरह कॉपियाँ दिखाने लग जाएं तो यहाँ तो पेरेंट्स की भीड़ लगी रहे सारे समय। इसीलिए तो ईयरली एग्ज़ाम्स की कॉपियाँ न दिखाने का नियम बनाया गया है स्कूल में।
देखिए, आप चाहें तो अमित का पूरा रिजल्ट देख सकते हैं। मैथ्स में हमेशा सेंट परसेंट नंबर लेता रहा है। इस साल भी उसने पूरा पेपर ठीक किया है। कॉपी देखकर मैं सिर्फ यह जानना चाहती हूँ कि नंबर आखिर कटे किस बात के हैं।
आप बहस करके बेकार ही अपना और मेरा समय बर्बाद कर रही हैं। मैंने कह दिया ना कि इन कॉपियों को दिखाने का नियम नहीं है और मैं नियम नहीं तोड़ूंगा।
नियम?
यानी कि आपका स्कूल बहुत नियम से चलता है।
What do you mean?
I mean what I say. नियम का जरा भी ख्याल होता तो इस तरह की हरकतें नहीं होती स्कूल में। कोई बच्चा बहुत अच्छा है किसी विषय में, फिर भी उसे मजबूर किया जाता है कि वह ट्यूशन ले। ये कौन सा नियम है आपके स्कूल का?
देखिए, यह टीचर्स और स्टूडेंट्स का अपना आपसी मामला है। वो पढ़ने जाते हैं और वो पढ़ाते हैं। इसमें न स्कूल आता है न स्कूल के नियम। इस बारे में हम क्या कर सकते हैं?
कुछ नहीं कर सकते आप तो मेहरबानी करके कुर्सी छोड़ दीजिए, क्योंकि यहाँ पर कुछ कर सकने वाला आदमी चाहिए जो ट्यूशन के नाम पर चलने वाली धांधलियों को रोक सके, मासूम और बेगुनाह बच्चों को ऐसे टीचर्स के शिकंजों से बचा सके जो ट्यूशन ना लेने पर बच्चों के नंबर काट लेते हैं, और आप है कि कॉपियां ना दिखाने के नियम से उनके सारे गुनाह ढक देते हैं।
Will you please get out of this room? Ma'am साहब को बाहर ले जाओ।
मुझे बाहर करने की ज़रूरत नहीं, बाहर कीजिए उन सब टीचर्स को जिन्होंने आपकी नाक के नीचे ट्यूशन का ये घिनौना रैकेट चला रखा है। पर आप तो कुछ कर नहीं सकते, इसलिए मुझे ही कुछ करना होगा और मैं करूंगी, देखिएगा आप।
जाने किस किस को भेज देते हो भीतर।
मैंने तो आपको स्लिप ला कर दी थी साहब।
हेडमास्टर गुस्से में स्लिप की चिंदी चिंदी करके फेंक देता है, कुछ इस भाव से मानो रजनी की ही चिंदी चिंदी बिखेर रहा हो। रजनी का फ्लैट, शाम का समय, घंटी बजती है। रजनी आकर दरवाज़ा खोलती है, पति का प्रवेश, उसके हाथ से ब्रीफ केस लेती है।
तुम आज दिन में कहीं बाहर गई थी क्या?
तुम्हें कैसे मालूम?
फोन किया था, एक फाइल रह गई थी, सोचा चपरासी को भेजकर मंगवा लूं, पर कोई घर में हो तब ना।
तुम फाइल भूल गए और जिसके बारे में मुझे पता भी नहीं, पर फिर भी उसके लिए मुझे घर बैठना चाहिए, ये कौन सी बात हुई?
अच्छा, गई कहाँ थी?
एक स्कूल का नाम लेती है।
तुम क्या करने गई थी वहाँ?
पहले चाय ले आऊं फिर बताती हूँ। कैमरा रजनी के साथ किचन में, गुनगुनाते हुए रजनी खाने के लिए कुछ बना रही है। लगता है जो करके आई है उससे बहुत खुश है। दृश्य फिर बाहर के कमरे में, नाश्ते की प्लेट खाली हो चुकी है, जिससे लगे कि रजनी सारी बात अपने पति को बता चुकी है। बोलती बंद कर दी हेडमास्टर साहब की, जवाब देते नहीं बना तो चिल्लाने लगे, पर मैं क्या छोड़ने वाली हूँ इस बात को।
अच्छा, मास्टर लोग ट्यूशन करते हैं या धंधा करते हैं, पर तुम्हें अभी बैठे बिठाए इससे क्या परेशानी हो गई? तुम्हारा बेटा तो अभी पढ़ने नहीं जा रहा है ना।
यानी कि मेरा बेटा जाए तभी आवाज़ उठानी चाहिए, अमित के लिए नहीं उठानी चाहिए, और जो इतने इतने बच्चे इसका शिकार हो रहे हैं उनके लिए नहीं उठानी चाहिए, सब कुछ जानने के बाद भी नहीं उठानी चाहिए।
ठेका लिया है तुमने सारी दुनिया का।
देखो, तुम मुझे फिर गुस्सा दिला रहे हो रवि। गलती करने वाला तो है ही गुनहगार, पर उसे बर्दाश्त करने वाला भी कम गुनहगार नहीं।
जैसे लीला बहन और कांति भाई और हज़ारों हज़ारों माँ बाप लेकिन सबसे बड़ा गुनहगार तो वह है जो चारों तरफ़ अन्याय, अत्याचार और तरह तरह की धांधलियों को देखकर भी चुप बैठा रहता है, जैसे तुम। हमें क्या करना है? हमने कोई ठेका ले रखा है दुनिया का। My foot, तुम जैसे लोगों के कारण ही तो इस देश में कुछ नहीं होता, हो भी नहीं सकता।
चढ़ा दिया सूली पर।
डायरेक्टर ऑफ़ एजुकेशन के ऑफ़िस का बाहरी कक्ष, कमरे के बाहर उसके नाम और पद की तख्ती लगी है। साथ ही मिलने का समय भी लिखा है। एक स्टूल पर चपरासी बैठा है। सामने की बेंच पर रजनी और तीन चार लोग और बैठे हैं प्रतीक्षारत। रजनी के चेहरे से बेचैनी टपक रही है बार बार घड़ी देखती है, मिलने का समय समाप्त होता जा रहा है। कितनी देर और बैठना होगा?
हम क्या बोलेगा, जब साहब घंटी मारेगा, बुलाएगा तभी तो ले जाएगा। बहुत बिज़ी रहता है ना साहब।
ये तो लोगों से मिलने का समय है, न जाने किसमें बिज़ी बनकर बैठ जाते हैं। साहब मेज पर पेपर वेट घुमा रहा है, फिर घड़ी देखता है, फिर घुमाने लगता है। बाहर एक आदमी आता है, अपने नाम की स्लिप के नीचे पाँच रुपए का एक नोट रख कर देता है और चपरासी का कंधा थपथपाता है। चपरासी हंसकर भीतर जाता है, लौटकर उस आदमी को तुरंत अपने साथ ले जाता है। रजनी के चेहरे पर तनाव घूर कर चपरासी को देखती है। थोड़ी देर में आदमी बाहर निकलता है। रजनी उठकर दनदनाती हुई भीतर जाने लगती है।
अरे अरे, किधर को जाता? अभी घंटी बजा क्या?
घंटी तो मिलने का समय खत्म होने तक बजेगी भी नहीं।
अरे कैसी औरत है, सुनतीच नहीं।
आपको स्लिप भेजकर भीतर आना चाहिए ना?
स्लिप तो घंटे भर से आपके चपरासी की जेब में पड़ी है और शायद दो चार दिन चक्कर लगवाते रहने पर भी पड़ी रहेगी।
क्या कह रही हैं आप?
तो क्या ये सीधी साफ़ सी बात भी मुझे ही समझानी होगी आपको? खैर अभी छोड़िए इस बात को। इस समय मैं आपके पास किसी दूसरे ही काम से आई हूँ।
कहिए।
देखिए, मैं स्कूलों, विशेषकर प्राइवेट स्कूलों और बोर्ड के आपसी रिलेशंस के बारे में कुछ जानकारी इकट्ठा कर रही हूँ।
कोई रिसर्च प्रोजेक्ट है क्या? वेरी इंटरेस्टिंग सब्जेक्ट।
बस कुछ ऐसा ही समझ लीजिए।
कहिए, आप क्या जानना चाहती हैं?
जिन प्राइवेट स्कूलों को आप रिकॉग्नाइज कर लेते हैं, उन्हें बोर्ड शायद 90 परसेंट ग्रांट देता है।
जी हाँ, देता है। बोर्ड का काम ही यह है कि शिक्षा के प्रचार प्रसार में जितना भी हो सके सहयोग करे। It's our duty madam.
जब इतनी बड़ी ऐड देते हैं तो आपका कोई कंट्रोल भी रहता होगा स्कूलों पर?
Of course, board के बहुत से ऐसे नियम हैं जो स्कूलों को मानने होते हैं। स्कूल मानते हैं, सिलेबस बोर्ड बनाता है, फाइनल ईयर के एग्जाम्स बोर्ड कंडक्ट करता है।
स्कूलों में आजकल प्राइवेट ट्यूशन का जो सिलसिला चला हुआ है, ट्यूशन्स क्या बच्चों को लूटने का जो धंधा चला हुआ है, उसके बारे में आपका बोर्ड क्या करता है?
इसमें धंधे की क्या बात है? जब किसी का बच्चा कमज़ोर होता है, तभी उसके माँ बाप ट्यूशन लगवाते हैं। अगर लगे कि कोई teacher लूट रहा है तो उस teacher से न लें ट्यूशन, किसी और के पास चले जाएँ। यह कोई मजबूरी तो है नहीं।
बच्चा कमज़ोर नहीं, होशियार है, बहुत होशियार। उसके बावजूद उसका teacher लगातार उसे कोचता रहता है कि वह ट्यूशन ले, वह ट्यूशन ले, वरना पछताएगा। लेकिन बच्चे के माँ बाप को ज़रूरी नहीं लगता और वे नहीं लगवाते। जानते हैं क्या हुआ? मैथ्स का पूरा पेपर ठीक करने के बावजूद उसे कुल बहत्तर नंबर मिले हैं। जानते हैं क्यों? क्योंकि उसने teacher के बार बार कहने पर भी ट्यूशन नहीं ली।
वेरी सैड, हेड मास्टर को एक्शन लेना चाहिए ऐसे teacher के खिलाफ।
क्या खूब! आप कहते हैं कि हेडमास्टर को एक्शन लेना चाहिए। हेडमास्टर कहते हैं मैं कुछ कर नहीं सकता, तब करेगा कौन? मैं पूछती हूँ कि ट्यूशन के नाम पर चलने वाले इस घिनौने रैकेट को तोड़ने के लिए दखलंदाजी नहीं करनी चाहिए आपको, आपके बोर्ड को?
लेकिन हमारे पास तो आज तक किसी पेरेंट की इस तरह की कोई शिकायत नहीं आई।
यानी कि शिकायत आने पर ही आप इस बारे में कुछ सोच सकते हैं। वैसे शिक्षा के नाम पर दिन दहाड़े चलने वाली इस दुकानदारी की आपके बोर्ड ऑफ एजुकेशन को कोई जानकारी ही नहीं, कोई चिंता ही नहीं।
कैसी बात करती हैं आप? कितने इंपॉर्टेंट मैटर्स रहते हैं हम लोगों के पास। अभी पिछले छः महीने से तो नई शिक्षा प्रणाली को लेकर कितने सेमिनार्स ऑर्गेनाइज किए हैं हमने।
ओ, इम्पोर्टेंट मैटर्स, नई शिक्षा प्रणाली। अरे पहले इस शिक्षा प्रणाली के छेदों को तो रोकिए, वरना बच्चों के भविष्य के साथ साथ आपकी नई शिक्षा प्रणाली भी छनकर गड्ढे में चली जाएगी।
आप ही पहली महिला हैं और हो सकता है कि आखिरी भी हों जो इस तरह की शिकायत लेकर आई हैं।
ठीक है, तो फिर आपके पास शिकायत का ढेर ही लगवा कर रहूंगी। झटके से उठकर बाहर चली जाती है। निदेशक देखता रहता है, फिर कंधे उचका देता है। रजनी फोन कर रही है, मेज पर कुछ पत्र रखे हैं और रजनी एक रजिस्टर में उनके नाम पते उतार रही है। साथ में एक दो महिलाएं और भी हैं। फिर एक के बाद एक तीन चार घरों में माँ बाप से जाकर मिल रही हैं, उन्हें समझा रही हैं। साथ में लीलाबेन और तीन चार महिलाएं और भी हैं। किसी अखबार का दफ्तर, कमरे में संपादक बैठे हैं, साथ में तीन चार स्त्रियों के साथ रजनी बैठी है।
आपने तो इसे बाकायदा एक आंदोलन का ही रूप दे दिया। बहुत अच्छा किया। इसके बिना यहाँ चीज़ बदलती भी तो नहीं है। शिक्षा के क्षेत्र में फैली इस दुकानदारी को तो बंद होना ही चाहिए।
आप भी महसूस करते हैं ना ऐसा? तो फिर साथ दीजिए हमारा। अखबार यदि किसी इशू को उठा ले और लगातार उस पर चोट करता रहे तो फिर वह थोड़े लोगों की बात नहीं रह जाती, सबकी बन जाती है। आंख मूंद कर नहीं रह सकता फिर कोई उससे। आप सोचिए ज़रा, अगर इसके खिलाफ कोई नियम बनता तो कितने पेरेंट्स को राहत मिलेगी, कितने बच्चों का भविष्य सुधर जाएगा, उन्हें अपनी मेहनत का फल मिलेगा। माँ बाप के पैसे का नहीं, शिक्षा के नाम पर बचपन से ही उनके दिमाग में ये तो नहीं भरेगा कि पैसा ही सब कुछ है।
वे।
बस बस, मैं समझ गया आपकी सारी तकलीफ़, आपका सारा गुस्सा।
तो फिर दीजिए हमारा साथ, उठाइए इस इशू को, लगातार लिखिए और धुआंधार लिखिए।
इसमें आप अखबार वालों को अपने साथ ही पाएंगी। अमित के उदाहरण से आपकी सारी बात मैंने नोट कर ली है। एक अच्छा सा राइट अप तैयार करके पीटीआई के द्वारा मैं एक साथ फ्लैश करवाता हूँ।
एक काम और कीजिए, 25 तारीख को हम लोग पेरेंट्स की एक मीटिंग कर रहे हैं, राइट अप के साथ इसकी सूचना भी दे दीजिए तो सब लोगों तक खबर पहुंच जाएगी। व्यक्तिगत तौर पर तो हम मुश्किल से सौ सवा सौ लोगों से ही संपर्क कर पाए हैं, वह भी रात दिन भाग दौड़ करके। अधिक से अधिक लोगों के आने के आग्रह के साथ सूचना दीजिए।
दी।
<laughs> ये हुई ना कुछ बात। मीटिंग का स्थान, बाहर कपड़े का बैनर लगा हुआ है। बड़ी संख्या में लोग आ रहे हैं, भीतर जा रहे हैं। लोग खुश हैं, लोगों में जोश है, विरोध और विद्रोह का पूरा माहौल बना हुआ है। दृश्य कटकर अंदर जाता है। हॉल भरा हुआ है। एक और प्रेस वाले बैठे हैं। एक महिला माइक पर से उतरकर नीचे आती है। हॉल में तालियों की गड़गड़ाहट। अब मंच पर से उठकर रजनी माइक पर आती है। पहली पंक्ति में रजनी के पति बैठे हैं। बहनों और भाइयों, इतनी बड़ी संख्या में आपकी उपस्थिति और जोश ही बता रहा है कि अब हमारी मंजिल दूर नहीं है। इन दो महीनों में लोगों से मिलने पर इस समस्या के कई पहलू हमारे सामने आए। कुछ अभी आप लोगों ने भी यहाँ सुने। यह भी सामने आया कि बहुत से बच्चों के लिए ट्यूशन ज़रूरी भी है। माएँ इस लायक नहीं होती कि अपने बच्चों को पढ़ा सकें और पिता जैसे वे घर के और किसी काम में ज़रा सी भी मदद नहीं करते, बच्चों को भी नहीं पढ़ाते, तब कमज़ोर बच्चों के लिए ट्यूशन ज़रूरी भी हो जाती है। बड़ा अच्छा लगा जब टीचर्स की ओर से भी एक प्रतिनिधि ने आकर बताया कि कई प्राइवेट स्कूलों में तो उन्हें इतनी कम तनख्वाह मिलती है कि ट्यूशन ना करें तो उनका गुजारा ही ना हो। कई जगह से तो ऐसा भी है कि कम तनख्वाह देकर ज़्यादा पर दस्तखत करवाए जाते हैं। ऐसे टीचर्स से मेरा अनुरोध है कि वे संगठित होकर एक आंदोलन चलाएं और इस अन्याय का पर्दाफाश करें। हॉल में बैठा हुआ पति धीरे से फुसफुसाता है,
लो, अब एक और आंदोलन का मसला मिल गया।
इसलिए अब हम अपनी समस्या से जुड़ी सारी बातों को नज़र में रखते हुए ही बोर्ड के सामने प्रस्ताव रखेंगे कि वह ऐसा नियम बनाए कि कोई भी teacher अपने ही स्कूल के छात्रों का ट्यूशन नहीं करेगा। ऐसी स्थिति में बच्चों के साथ जोर ज़बरदस्ती करके उसके नंबर काटने की गंदी हरकतें अपने आप बंद हो जाएंगी। साथ ही यह भी हो कि इस नियम को तोड़ने वाले टीचर्स के खिलाफ सख्त से सख्त कार्रवाई की जाएगी। अब आप लोग अपनी राय दीजिए। सारा हॉल अप्रूव्ड अप्रूव्ड की आवाज़ों और तालियों की गड़गड़ाहट से गूंज उठा। Approved approved approved.
Approved, approved.
रजनी का फ्लैट, सवेरे का समय, कमरे में पति अखबार पढ़ रहा है। पहला पृष्ठ पलटते ही रजनी की तस्वीर दिखाई देती है। जल्दी जल्दी पढ़ता है, फिर एकदम चिल्लाता है।
अरे रजनी रजनी, सुनो तो बोर्ड ने तुम लोगों का प्रस्ताव ज्यों का त्यों स्वीकार कर लिया।
भीतर से दौड़ती हुई आती है, अखबार छीनकर जल्दी जल्दी पढ़ती है, चेहरे पर संतोष, प्रसन्नता और गर्व का भाव। तो मान लिया गया हमारा प्रस्ताव, बिल्कुल जैसा का तैसा, और बन गया यह नियम। मैं तो कहती हूँ कि अगर डटकर मुकाबला किया जाए तो कौन सा ऐसा अन्याय है जिसकी धज्जियाँ ना बिखेरी जा सकती हैं?
I am proud of you Rajni. Really really I am very proud of you.
हम्म दो महीने तक लगातार मेरी धज्जियाँ बिखेरने के बाद। उस दिन तुम्हारी जो रसमलाई रह गई थी वह आज खाओ।
और सबके हिस्से की तुम ही खाओ।
अमित दौड़कर अपने हाथ से उसे रसमलाई खिलाने जाता है, पर रजनी उसे अमित के मुँह में ही डाल देती है। तो यह थी पटकथा रजनी। मैं उम्मीद करती हूँ वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो अगर पसंद आई हो तो लाइक अवश्य करें और आपके मित्र जो भी इलेवेंथ में पढ़ते हैं उनको शेयर करें। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करें ताकि मेरे आने वाले नए नए रोचक और ज्ञानवर्धक वीडियोस के नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सकें और आप मनोरंजन के साथ साथ ज्ञान भी प्राप्त कर सकें। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। फिर मिलती हूँ अगले वीडियो के साथ। Take care.